जी मेरा नाम राजेश भारती है।
अ, कितने पढ़े हो आप?
जी मैं बीएससी के हूँ।
तो आपको क्या लगता है कि उत्तर प्रदेश में आपको रोजगार नहीं मिल सकता?
उत्तर प्रदेश में अगर रोज़गार होता तो इस तरह से खाली थोड़ा ही नहीं घूमते। योगी जी और मोदी जी ने सिर्फ और सिर्फ दिखावा किया है। झोलों पे अपना फ़ोटो छपवाने से विकास थोड़ा ही नहीं होगा। ज़मीनी स्तर पर विकास करना होगा तभी विकास होगा। अब तो योगी जी और मोदी जी खूब ठटलें, इनका तो खटिया खड़ी बिस्तरा गोल होने वाला है, बस कुछ भी नहीं होने वाला है।
नहीं, अखिलेश अ, अखिलेश यादव जी ने जब लैपटॉप दिए थे उसमें भी अपना फोटो छपवाया था।
जी। देखिए सर, अखिलेश यादव ने फ़ोटो छपवाया, बात सही है। उन्होंने स्टूडेंट के पढ़ाई के लिए कुछ किया था कि बच्चा पढ़े, टेक्निकल स्टडी करे। इन्होंने झोले से कौन सा स्टडी किया? उसमें दो सौ रुपये का राशन है और चार सौ रुपये का झोला है। क्या फ़ायदा है उससे बताइए? वो इतने रुपए का वो फ़ोटो छपवा रहे हैं, उससे बढ़िया तो उसमें उतना राशन बढ़ा दो, उससे फ़ायदा मिलेगा ना लोगों को, पेट पेट भरेगा। फ़ोटो से कौन सा पेट भर रहा है?
नहीं, अ- अनाज देने से समस्या हल होगी। दो सौ को नहीं, नहीं नहीं दो सौ के जगह चार सौ के आठ सौ रुपये का अनाज दे दिया घर बैठे।
बिल्कुल कोई समस्या हल नहीं होने वाली। देखिए, ज़मीनी स्तर पर काम करना होगा। अभी तक की भाजपा सरकार पूरी तरीके से विफल रही है। किसी भी क्षेत्र में ले लो, चाहे रोजगार के क्षेत्र में ले लो आप, चाहे आप और ज़मीनी स्तर पर गांव ग्रामीण क्षेत्र में ले लो। एक इनका बहुत बड़ा वो रहता है कि हमने महिलाओं को फ्री सिलेंडर दिए, ये सबसे ज़्यादा मुद्दा रहता है बीजेपी वालों का। अब फ्री सिलेंडर की मैं आपको बात बताता हूँ, लोगों को फ्री सिलेंडर दे दिए और महिलाएं बड़ा उत्सुक रहीं कि हमें फ्री सिलेंडर दिया मोदी जी ये मोदी जी वो, कुछ नहीं। ये सिर्फ और सिर्फ लोगों को फंसाने का जाल था, क्योंकि जब जो बड़े-बड़े शहर हैं उनमें पाइपलाइन बिछा दी गई गैसों की। अब गैस सिलेंडर हो गए खाली, तो क्या करें उन सिलेंडरों का, इसलिए गांव में उन्होंने दे दिए फ्री में। और फ्री में देने के बाद में उस समय सब्सिडी आती थी अच्छी खासी, अब सब्सिडी आ रही है चौबीस रुपये, ठीक है, नौ सौ रुपये का सिलेंडर है, साढ़े नौ सौ रुपये का, और सब्सिडी आ रही है चौबीस रुपये। आप बताओ चौबीस रुपये में क्या करने वाले हो? पैन नहीं आता, एक एक टाइम की रोटी भी नहीं खा सकते, ठीक है।
उत्तर 2014 के पहले आपके उत्तर प्रदेश से चुनकर जाने वाली अ, स्मृति ईरानी, मथुरा से चुनकर जाने वाली हेमा मालिनी, लखनऊ से चुनकर जाने वाले लग- राजनाथ सिंह राजनाथ सिंह अनशन पे बैठा करते थे कि ती- उस समय तीन सौ पैंसठ रुपये सिलेंडर था और महंगाई के नाम पर चुनाव जीता गया, मगर ये लोग कहीं पर नहीं दिखाई देते।
देखिए स्मृति ईरानी की मैं जी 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 हम्म हम्म।
ये कहाँ गए, कहाँ गए ये?
ये भाई तो मैं भी कह रहा हूँ सर, मैं भी तो यही बोल रहा हूँ कि जो लोग जब विपक्ष में थे और सिलेंडर साढ़े तीन सौ रुपये का था, मात्र दो रुपये या चौदह रुपये करीब महंगा हुआ था सिलेंडर, तो रोड पे आ गए थे सिलेंडर को लेकर के और ये सब हाय हाय के नारे और ये करने लगे सब, जिसमें स्मृति ईरानी का मेन मेन रोल रहा था। स्मृति ईरानी हमेशा, हाँ, स्मृति ईरानी अब बिल्कुल विलुप्त हो चुकी है, क्योंकि उनका तो अब हो गया ना, मतलब फिट हो गया, सरकार बन गई, पैसा अच्छा खासा कमा लिया, क्या करा है जनता के लिए, कुछ भी नहीं, मंत्री भी बनी है।
तो मैं तो मैं तो ढूंढ रहा हूँ वो कहाँ है? मंत्री मंत्री भी बनी है।
अब अब क्यों नहीं आ रही देखने? सिलेंडर के चक्कर में लोग फंस जाते हैं और कहते हैं भैया मोदी जी बहुत बढ़िया। अब यहाँ देखो ना, कहाँ साढ़े तीन सौ का सिलेंडर था, साढ़े नौ सौ का हो गया, एक हज़ार रुपये का। महिलाएं सिलेंडर बंद करके लकड़ी से चूल्हा जलाने के लिए तैयार हैं, उपलों से चूल्हा जलाने के लिए तैयार हैं, खाना बनाने के लिए तैयार हैं, लोग भूखा मर रहे हैं। इस तरीके से लॉकडाउन में पता ना कितने लोग बेरोजगार हो गए। जो लोग नौकरियां करते थे, प्राइवेट संस्थानों में नौकरियां करते थे, वो लोग बेरोजगार हो गए। जो अपना धंधा करते थे वो लोग बेरोजगार हो गए। जो बेचारे रोडों पे ठेला लगाते थे, रेहड़ी लगाते थे, वो लोग बेरोजगार बेरोजगार हो गए।
नहीं नहीं ये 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 रोजगार के बारे में मोदी जी ने कहा था कि पकौड़े तलना भी रोजगार है, तो क्या रोजगार नहीं हो?
हम्म? तो मोदी जी आ, देख रहे हो ना, मोदी जी कितना बड़ा रोजगार कर रहे हैं। चाय बेचते बेचते आज देश की संपत्ति बेचने लगे हैं। ट्रेन बेच दिया, रेलवे बेच है, लाइट बेच दी, और क्या बेचेंगे? पूरा देश बेच चुके हैं, देश को बेच के खा जाएंगे। अब भी देश की जनता सुधर जाए, बहुत अच्छा टाइम है। आने वाले 2022 में इनको करारा जवाब दे जनता अपने बहुमत से, क्योंकि हमारे पास सिर्फ और सिर्फ एक ही हथियार है, वो है हमारा बहुमत, वो है हमारा मतदान। उसी से एक बहुत करारा जवाब।
नहीं नहीं, चुनाव के समय ये आप सारी बातें बताते हो, मगर चुनाव जब होता है उस समय जाति के नाम पर समझो भाजपा का कैंडिडेट जो है, जैसे यहाँ ये शाहबाद सुरक्षित है, शेड्यूल कास्ट का है, तो भाजपा का कैंडिडेट समझो आपकी जाति का खड़ा कर दिया, तो आप उन्हीं को वोट करेंगे ना?
देखिए सर, मैं पहली बार तो मैं जातिवाद का बिल्कुल ही नकारात्मक सोच रखता हूँ, जातिवाद नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि देखिए इस बार का जो चुनाव है वो जातिवाद का नहीं होगा।
नहीं नहीं, आप आपने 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 सोच आपने सोचते हैं
इस बार का चुनाव होगा विकास का, इस बार का चुनाव होगा युवा का, इस बार का चुनाव होगा किसान का। ऐसी अड़ीली सरकार, मेरी तीस साल की उम्र है, तीस साल में मैंने ऐसी अड़ीली सरकार अभी तक नहीं देखी। किसान बेचारे लाठी खा रहे हैं, किसान बेचारे परेशान हैं, किसान के हित में ये कुछ नहीं कर सकते तो देश के हित में क्या कर सकते हैं? देश की जो नींव है ना, देश की एक मजबूत नींव है, देश का एक स्तंभ है, वो किसान है। अगर किसान अपनी पा आ जाए तो योगी मोदी ना बिस्तरा अपना बांध के भागते फिरेंगे गुजरात के लिए।
ये दोनों योगी मोदी भाग जाएंगे। क्या नाम का?
नमस्कार साथियों, मेरा नाम है बिंदु बाबू भारती।
आ, क्या लगता है कि 2022 में फिर से योगी आएंगे? जैसे योगी जी ने कहा कि मैं आठ दिन पहले का मीडिया को कहा कि मैं फिर से आने वाला हूँ, और जो उत्तर प्रदेश का जो रिकॉर्ड है पिछले पैंतीस साल का, जैसे एक बार बहन जी मुख्यमंत्री बनी, दोबारा नहीं बनी, अखिलेश जी एक बार मुख्यमंत्री बने, दोबारा नहीं बने, तो उसी प्रकार से उन्होंने कहा कि मैं फिर से आने वाला हूँ। ये ये कौन सा कॉन्फिडेंस है?
ये कोई कॉन्फिडेंस नहीं, उनका अंधविश्वास है। ये कभी नहीं आएंगे, इनका लास्ट टाइम हो चुका, फर्स्ट और लास्ट हो गया योगी जी का। इनका मतलब कोई परिवार नहीं है, ये परिवार चलाने का मतलब ही जाने क्या, जिसका कोई परिवार नहीं है, अकेला है, वो परिवार कैसे चला सकता है? उसे कुछ भी मतलब मालूम ही नहीं है इस बारे में कि परिवार चलता कैसे है। ये तो हर
नहीं, सन्यासी लोगों के लिए परिवार की जरूरत नहीं होती है।
मैं ये नहीं कह रहा कि परिवार की ज़रूरत नहीं होती है, बात ये कह रहा हूँ जो लोग परिवार नहीं है उनका, उन्हें मालूम कैसे होगा कि परिवार चलता कैसे है, ज़रूरतें होती कैसी हैं, कि परिवार के लिए क्या क्या ज़रूरतें होती हैं, ये सब। और शिक्षा व्यवस्था इतनी बेकार कर रखी है, घर बैठे लोग पास हो रहे हैं, तो वो बेरोजगार होंगे कि या जीनियस पैदा होंगे? वो कैसे पैदा हो सकते हैं जीनियस?